नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने परिवार government education में। मेरा नाम है जितेंद्र, आप सभी का स्वागत करता हूं। तो चलिए आज हम आगे के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। ये क्वेश्चन हम M P I T I training में आई हुए क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं और 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी तो यहाँ पर एक आई का बटन आ रहा होगा, इस पर क्लिक करके देख सकते हो, आपको आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्या लेवल रहता है क्वेश्चनों का। तो ये मान के चलो कि जो mpsi का लेवल रहता है वही जो है यहाँ पर आपको लेवल जो रहता है आईटीआई ट्रेनिंग ऑफिसर में भी जीके का लेवल रहता है। तो काफ़ी अच्छे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए देखिए फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। तो उस नदी का चुनाव करिए जिसका मूल स्थान भारत में नहीं है। तो इसका आंसर हो जाएगा सतलुज। सतलुज रिवर जो है दरअसल ये तिब्बती वाला पार्ट है चाइना का, तो वहाँ से निकलती है, भारत से नहीं निकलती है। तो इसीलिए जो है इसका आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा। और आपके लिए क्वेश्चन है, आप बताइए कि रावी, चिनाब और ब्यास ये तीनों नदियां जो है वो कहाँ कहाँ से निकलती हैं। अगर आपको नहीं पता है तो सर्च मारिए, क्योंकि ये आप ही के लिए बेनिफिशियल रहेगा। अगर आपको पता होगा क्वेश्चन पूछा जा सकता है आने वाले एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। यहाँ पर पूछा गया है कि सत्रहवीं सदी के आरंभ में अकबर के प्रधानों द्वारा निम्न में से किस शहर को बंगाल प्रोविंस की मुगल राजधानी बनाया गया था? तो ये जो है वो ढाका बनाया गया था। तो इसका आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन। अभी जो है ये बांग्लादेश की राजधानी है। अकबर के टाइम पे बहुत सारी लड़ाइयाँ हुई हैं इम्पोर्टेंट, और बहुत ही अच्छे जो है वो कार्य किए गए थे अकबर के द्वारा। जैसे कि बात की जाए तो दूसरा पानीपत का युद्ध जो हुआ था 1556 में, तो बैरम और हेमू के बीच हुआ था, बैरम खां के बीच। तो ये अकबर के टाइम पे ही हुआ था। और नौरत्न जो है वो अकबर के ही थे, जिसमें बात की जाए तानसेन हुआ, बीरबल हुआ, टोडरमल हुआ। तो ये बहुत सारी चीज़ें जिनके नाम भी आपसे पूछ लिए जाते हैं। तुलसीदास जिन्होंने रामचरितमानस जो लिखी थी तो अकबर के कार्यकाल के टाइम पे ही लिखी गई थी। क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि तुलसी द्वारा रचित रामचरितमानस जो है वो किसके कार्यकाल में हो रचित की गई थी, तो अकबर के टाइम पे ही हुई थी। अकबर को जो है दफनाया गया था आगरा में, याद रखना। और इन्होंने जो है वो अकबर ने दीन ए इलाही की जो है वो स्थापना की थी 1581 में, डेट भी याद रखना है। और हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था 1576 में, तो महाराणा प्रताप और अकबर के बीच हुआ था। क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तो याद रखना। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, मध्य प्रदेश में कौन सा नृत्य महोत्सव के लिए जाना जाता है? तो नृत्य महोत्सव समारोह जो होता है ये खजुराहो में होता है, तो खजुराहो नृत्य समारोह भी बोलते हैं।
तो इसका आंसर हो जाएगा खजुराहो। तो बी ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा खजुराहो। इम्पोर्टेंट प्लेस है मध्य प्रदेश में, क्योंकि ये जो है वो यूनेस्को की विश्व धरोहर में शामिल है। इसको शामिल किया गया था 1986 में। और दूसरा अगर देखा जाए तो सांची है, तो इसको भी शामिल किया गया था 1989 में शामिल किया गया था। और भीमबेटकाएँ जो है वो इसको भी 2003 में जो है वो यूनेस्को में शामिल किया गया था। खजुराहो दरअसल जो है वो छतरपुर में पड़ता है। सांची बात की जाए तो रायसेन में, भीमबेटका भी रायसेन ज़िले में पड़ती हैं। तो ये सभी जो है आपको याद रखना है। खजुराहो के जो टेंपल हैं दरअसल वो चंदेल राजाओं के द्वारा बनवाया गया था। ओके, नेक्स्ट है यहाँ पर कि हिंदी कविता की रचनात्मक संरचना के क्षेत्र में दिए जाने वाला उत्कृष्ट सम्मान कौन सा है? तो हिंदी की बात की जा रही है तो इसका आंसर हो जाएगा मैथिली शरण गुप्त। तो मैथिली शरण गुप्त पुरस्कार जो है ये दिया जाता है हिंदी कविता की रचनात्मक संरचनाओं के लिए, जो कि उत्कृष्टता सम्मान है। मैथिली शरण गुप्त जो है वो इनको भारतीय आत्मा कहा जाता है, भारतीय आत्मा कहा जाता है। इनका जन्म जो है वो होशंगाबाद के बाबई गांव में हुआ था, तो ये भी याद रखना। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश के उस्ताद आमिर खान किस कला विधा के विद्वान थे? तो ये जो है वो ख्याल के विद्वान थे, तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट है यहाँ पर, किस राज्य की सरकार ने बालिकाओं के विकास के लिए लाडली लक्ष्मी योजना का आरंभ किया गया? तो ये उस समय के करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, आपसे आगे ये पूछा नहीं जाएगा। अगर आपसे पूछा भी जाता है तो मध्य प्रदेश याद रखना। तो लाडली लक्ष्मी योजना जो है वो मध्य प्रदेश में शुरू की गई थी, तो ये शुरू की गई थी। ओके, अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, तो देखिए ये भी 2016 का करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, तो इसे भी याद रखने में कुछ मतलब नहीं है। देखिए अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश की शैक्षिक दर कितनी है, यानी साक्षरता दर जो है वो पूछी गई है। तो साक्षरता दर जो है वो 70.60 है, इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। और अगर आपसे मध्य प्रदेश में पूछ लिया जाए कि सबसे ज़्यादा कौन सा जिला है साक्षरता, तो जबलपुर है, जिसमें करीबन 81% जो है वो इसकी साक्षरता दर है। सबसे कम जो है वो अलीराजपुर में है। देखिए जबलपुर आता है, फिर उसके बाद इंदौर आता है, फिर उसके बाद भोपाल आता है। तो ये ऊपर के तीन याद रखना है आपको, और नीचे से याद रखना है सबसे निचला जो जिला है वो है अलीराजपुर। ओके, मध्य प्रदेश की जो है वो देखा जाए तो टोटल जो जनसंख्या है वो 2011 की जनसंख्या के सेंसेक्स के हिसाब से मैं बता रहा हूँ, क्योंकि जनगणना जो है वो 10 वर्ष बाद जो है वो फिर से होती है। तो अभी जो है वो 2011 में हुई थी, 10 वर्ष बाद जोड़ लो तो 2021 में होनी है। ओके, तो जनसंख्या से रिलेटेड अगर आपसे पूछा जाएगा तो ये 2011 आपको लिखा मिल जाएगा, उसी हिसाब से पूछे जाते हैं। ओके, तो 2011 की बात की जाए तो सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ नौ जो है वो मध्य प्रदेश की टोटल जनसंख्या है। सबसे देश की जनसंख्या के हिसाब से देखा जाए तो छः परसेंट जो है वो भाग है मध्य प्रदेश में जनसंख्या। सबसे ज़्यादा जनसंख्या जो है वो मध्य प्रदेश में इंदौर में है सबसे ज़्यादा। ओके, तो ये भी याद रखना है। नेक्स्ट है यहाँ पर, तो ये भी उस समय जो है वो 2016 का है, तो इसे करने का कुछ मतलब नहीं है। ओके, अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो भगवान बुद्ध के बारे में मैंने काफ़ी पहले भी बताया हुआ है। तो भगवान बुद्ध ने जो पहला अपना उपदेश दिया था वो दिया था सारनाथ में। ओके, सारनाथ में दिया था। भगवान गौतम बुद्ध की बात की जा रही है यहाँ पर, तो इनका जन्म जो है वो लुम्बिनी में हुआ था, नेपाल में 563 बीसी में हुआ था। ओके, डेट भी याद रखना है आपको। और इनकी जो मृत्यु हुई थी वो कुशीनगर में हुई थी। और इनको ज्ञान ज्ञान की जो प्राप्ति हुई थी वो कहाँ पे हुआ था? एक बौद्ध ट्री है बोध गया में, तो वहाँ पर जो है इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। बाकी अगर देखा जाए तो आपको और भी चीज़ें याद रखना है, जैसे कि इनका पिता का नाम तो शुद्धोधन है, इनकी माता का नाम था महामाया, जो कि इनके जन्म के बाद जो है वो सात दिन बाद इनकी मृत्यु हो गई थी। और उसके बाद जो है इनकी मौसी थी प्रजापति गौतमी, तो उनके द्वारा इनका पालन पोषण किया गया था। और प्रजापति गौतमी जो थी ये पहली बुद्ध की पहली महिला शिष्या भी बनी थी गौतम बुद्ध की। बचपन का नाम जो था इनका गौतम था। सिद्धार्थ भी आपको नाम मिल जाता है, तो ये भी याद रखना। इनका विवाह हुआ था यशोधरा से और इनका पुत्र हुआ था राहुल। तो इतनी आपको याद रखना है गौतम बुद्ध के बारे में। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, पारसियों का पवित्र ग्रंथ का नाम बताइए। तो पारसियों का पवित्र ग्रंथ की बात की जाए तो जैन अवेस्ता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। अगर देखा जाए तो अपने हिंदू में बात की जाए तो हिंदू में सबसे पवित्र जो है वो गीता होती है, जिस पे बात की जाए तो कसम खिलाते हैं जो भी जज रहते हैं बाकी अदालत में, तो ये भी याद रखना। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, एकमात्र ऐसा शहर जो दो राजधानियों की राज्य की राजधानी है, तो इसका आंसर हो जाएगा चंडीगढ़। तो चंडीगढ़ जो है वो कौन कौन सी, पंजाब हुआ, हरियाणा हुआ, तो इनकी जो है वो राजधानी है, याद रखना है आपको, दोनों की एक ही राजधानी है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर, ये भी 2016 का है, सार्क देशों के सुरक्षित विसर्जन पूछा गया था, तो ये भारत में हुआ था इस टाइम पे, तो ये याद करने का कुछ मतलब नहीं है। चलिए ये वाला देखते हैं हम, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि उस स्थान का नाम बताइए जो अपनी ऑयल रिफाइनरी और ऑयल फील्ड के लिए प्रसिद्ध है। तो ये है आसामगढ़, डिब्रूगढ़ आसाम में है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। आसाम से काफ़ी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। आसाम में जो है वो विश्व का सबसे बड़ा रिवर यानी नदी द्वीप है, जिसे माजुली द्वीप कहते हैं, जो कि ब्रह्मपुत्र नदी जो है वो बनाती है। तो ये याद रखना है यहाँ पर, ओके। और मध्य प्रदेश में है जो बीना रिफाइनरी है, तो वो कौन से ज़िले के अंतर्गत आती है? सागर ज़िले के अंतर्गत आती है, तो याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मधुमक्खी अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्था इनमें से कौन से शहर में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा पुणे में स्थित है, तो डी ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा। देखिए कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि इनको आपको रट्टा ही मानना पड़ता है। देखिए बेसिकली आप देखा जाए तो हिस्ट्री हुआ, बायोलॉजी हुआ, बाकी चीज़ें हुई, तो इनमें आपको रट्टा ही मानना पड़ेगा। रट्टा मानोगे तभी याद होंगी। और आप आवाज़ बोल के नहीं, जैसे मैं बोल रहा हूँ मेरे कानों में सुनाई दे रही है खुद की आवाज़ भी, तो ये साइंटिफिकली प्रूफ है। अगर आप कुछ भी पढ़ रहे हो या कुछ भी रिवाइज कर रहे हो ना, तो आप लाउडली जो है वो याद किया करें, ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, ज़्यादा अपन को याद रखने में सक्षम रहता है। तो मन में ना पढ़ा करें, मतलब लाउडली पढ़ा करें, तो ये आपको खुद ब खुद रिजल्ट मिल जाएगा। ये मैं नहीं बोलता, ये साइंटिफिकली प्रूफ है, साइंटिस्टों का कहना है, ओके। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं रट्टा मारने लायक होती हैं, तो ये आप रट्टा ही मारो। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक प्राचीन नेशनल पार्क कौन सा है? तो मध्य प्रदेश में जो है वो कान्हा किसली नेशनल पार्क है, जो कि मंडला बालाघाट में पड़ता है, जिसकी स्थापना 1955 में हुई थी। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, ओके। बाकी बात की जाए तो बांधवगढ़, बांधवगढ़ जो है कहाँ पर पड़ता है? ये उमरिया कटनी में पड़ता है। और माधवगढ़ जो है वो शिवपुरी में पड़ता है, और सतपुड़ा जो है वो होशंगाबाद में पड़ता है, ओके। मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा जो अगर आपसे पूछ लिया जाए तो कान्हा किसली नेशनल पार्क ये सबसे बड़ा, और सबसे छोटा पूछ लिया है तो पोशिल नेशनल पार्क है। मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा जो है वो राष्ट्रीय उद्यान पाए जाते हैं, जो कि ग्यारह हैं। और अभ्यारण्य अगर आपसे पूछ लिया जाए तो इकतीस हैं। अभ्यारण्य में जो है वो राला मंडल जो अभ्यारण्य है बात की जाए तो वो सबसे छोटा है, जो कि इंदौर में है। और नौरादेही अभ्यारण्य जो कि सबसे बड़ा है, जो कि सागर में पड़ता है। तो ये चीज़ें आपको याद रखना है। नेक्स्ट है यहाँ पर कौन सा अर्धचालक है? तो अर्धचालक जो है वो इसका आंसर हो जाएगा सिलिकॉन। सिलिकॉन से जो है वो चिप होती हैं, मदरबोर्ड हुआ, बाकी चीज़ें हुई, तो सिलिकॉन से जो है ये बनी होती हैं। तो चिप जो है वो याद रखना है, पूछ ली जाती है कि जो चिप रहती है इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, तो वो किसकी बनी होती है, किस धातु की बनी होती है। तो अर्धचालक पूछा गया है यहाँ पर, तो सिलिकॉन है।
अगला क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश का राष्ट्रीय नृत्य पूछा गया है, शास्त्रीय नृत्य पूछा गया है। ओके, तो शास्त्रीय नृत्य जो है आंध्र प्रदेश का तो कुचिपुड़ी है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। कथकली दरअसल जो है वो ये केरला का है, उड़ीसा जो है उड़ीसा है, और भरतनाट्यम जो है ये तमिलनाडु का है। ओके, ये सभी जो है वो ना जो भी डांस फॉर्म है आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, मध्य प्रदेश में तुलसी सम्मान जो है वो किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो तुलसी सम्मान जो है वो लोक एवं पारंपरिक कलाओं के लिए दिया जाता है। तो देख लीजिए यहाँ पर ये दिया हुआ है लोक कला। ओके, तो आपको लोक कला एवं पारंपरिक कलाएं भी लिखा मिल सकता है या पारंपरिक कला लिख मिल सकता है, जैसे कि यहाँ पर लोक कला लिखा मिल गया है। तो ये ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा। तुलसी सम्मान की जो है स्थापना जो हुई थी 1983 से 84 के बीच में हुई थी। ओके, जिसमें दो लाख रुपए की राशि दी जाती है। नेक्स्ट है यहाँ पर 12 अप्रैल 1944 को नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वारा भारतीय झंडा कहाँ फहराया गया था? तो ये फहराया गया था मणिपुर में। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। इनके सुभाष चंद्र बोस के द्वारा आज़ाद हिंद फौज की जो है वो स्थापना हुई थी। और दिल्ली चलो तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, तो ये जो है वो किसका नारा था? सुभाष चंद्र बोस जी का ही नारा था। ओके, तो ये दोनों ही नारे आपको याद रखना है। ओके, दिल्ली चलो और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, तो ये नारे जितने भी हैं आपको याद रखना, जैसे कि इंकलाब जिंदाबाद भगत सिंह के द्वारा, डू और डाई करो या मरो का नारा महात्मा गांधी के द्वारा, जय हिंद जो है वो सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दिया गया था, पूर्ण स्वराज जवाहरलाल नेहरू के द्वारा दिया गया था, वेदों की तरफ लौटो जो कि दयानंद सरस्वती के द्वारा दिया गया था, भारत छोड़ो महात्मा गांधी के द्वारा, जय जवान जय किसान जो है वो लाल बहादुर शास्त्री के द्वारा, मारो फिरंगी मंगल पांडे के द्वारा। ओके, तो ये याद रखना है आपको सभी जितने भी स्लोगन हैं, और भी बहुत सारे हैं, तो इन्हें एक बार आप पढ़ लिया करो, याद हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि जैनवाद के संस्थापक वर्धमान महावीर के संबंध में कौन सा विकल्प सही है? तो ये दरअसल जो है वो चौबीसवें तीर्थंकर थे, तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। ओके, महावीर। तो महावीर ने जो है वो जैन धर्म के मूल जो है वो संस्थापक माने जाते हैं, जो कि चौबीसवें तीर्थंकर थे। अगला क्वेश्चन है, भोपाल वर्ष में मध्य प्रदेश की राजधानी बनी थी। तो, तो भोपाल में पूछा गया कि मध्य प्रदेश की जो राजधानी भोपाल है वो किस वर्ष बनाई गई थी? तो 1956 को जो है ये भोपाल की राजधानी बनाई गई थी। इससे पहले मध्य प्रदेश की राजधानी बनाई गई थी भोपाल, इससे पहले जो है वो नागपुर हुआ करती थी। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की बेंच कहाँ पर स्थित है? तो बेंच जो है वो कहाँ पर है? देखिए भोपाल को छोड़ के नहीं, ग्वालियर और इंदौर में है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। देखिए अगर आपको भोपाल का भी याद है कि भोपाल में नहीं है तो आप देखिए ये वाला ऑप्शन, ये वाला ऑप्शन, ये वाला ऑप्शन, तीनों ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते थे यहाँ पर। तो इंदौर ग्वालियर इसका आंसर हो जाएगा उच्च न्यायालय। वैसे मेन जो पूछा जाए तो जबलपुर में है। ओके, जबलपुर में है, जिसकी स्थापना कहाँ, जिसकी स्थापना 1956 में ही हुई थी हाई कोर्ट की जबलपुर में। और अभी जो है वो चीफ जस्टिस जो है वो कौन है? अजय कुमार मित्तल। ओके, अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, एलिफेंटा गुफाएं कहाँ पर स्थित हैं? तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, महाराष्ट्र में स्थित है। इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। नेक्स्ट है यहाँ पर कि भारत का राष्ट्रीय पशु रॉयल बंगाल टाइगर है, इसमें पहले कौन सा पशु था? तो इसमें जो पहले था वो लॉयन हुआ करता था, तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। ओके, तो ये थे 25 क्वेश्चन। आई होप सारे क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जो भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन देता हूँ खासकर वो ध्यान रखिएगा, और जो क्वेश्चन है वो तो इम्पोर्टेंट है ही है, तो क्योंकि जो भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन बताता हूँ वो किसी ना किसी एग्जाम में आई हुए क्वेश्चन है, तो आप ज़्यादा फोकस किया करें सुनने में और पढ़ने में। ओके, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। जो भी साथी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एक रेड कलर का बटन आ रहा होगा नीचे और साथ में एक बेल आइकन बन के आएगी, तो उस पर भी क्लिक कर लीजिएगा, जिसके माध्यम से आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching the video, have a nice day.